यह नहीं है आजम एक स्लिपेंग्ट करके बताऊंगा आप लोगकर वीच में और बहुत ही सांदार प्रोडक्ट है उसके बारे मैं एक कि अपिस मैंने निकाला इसको दुबारा इसको मैंने लॉक भी कर दिया कि तो इसके बैक्ट्रिया जाएगा कहीं है निद्धिक सकते हैं यह बिल्कुल सुखा हुआ है अंदर में आप देख सकते हैं मैं इसको फिर्वसे वापन करता हूं इसका डबग लॉकिंग है देख सकते हैं यह बिल्कुल सुखा हुआ है यह सुखा हुआ है बिल्कुल सुखा हुआ है हम इसके अंदर पानी राजते हैं आप कर दो कर दो कि इतने में डालें तेस्ट इसमें कितना डाले थे पर चीज में इस आप दाल के देखे था और यह बिल्कुल ड़्याइन है विल्कुल राइं है विल्कुल यह सुखा हुआ है और इस पर तीसमें डाला और तहीं टालखे देख सकते हैं अगर 25 ब्लड यह 30 वी आ सकता है 40 आ जाना जाता है 40 चालीस डालके देखते हैं यह आँ़ग और श्यक्रेश्टेज में कि चाली से में पचास से में क्या डाले पानी डाले कि देखें कुछ दे रुख जाहिए इसके बिए भी पुलर ड्राइब जाए शुख जाहिए कि आलिये तरह अभी ड्राइब कि इसमें से जो बेक्ति पानी निकाल सकते हैं इसके अदर पानी नहीं है इसके अदर जो है जेल निकलता है उसको मोपिन करके में इसको भी देखतेंब अदर है क्या कि कि इसका फर्ष्ट लेयर है बिल्कुल कोटे ने आप देख सकते हैं ना कोटे आप चांदते हैं जो भी लोग ताप देख सकते हैं कि इसका फर्स्ट लेयर है जो एंटी रेडियसन के काम करता है इसका दोसरा लेयर देखिये इस तरीके से यह क्या है तिसरा लेयर है यह भी कॉटे ने बिल्कुल सुखा हुआ है चौथा लेयर में आप देखते हैं प्लांट एस्ट्रेक्ट जिल डला हुआ है इसे कोई नुक्सान नहीं करता है बॉडिक के लिए देख रहा है इतना लेयर मैंने देखा चौथा यह आपका पाचमा लेयर है इस तरीके छठा लेयर हुआ और सात्मा लेयर यह आपको सिंथेतिक है यह कोई प्लास्टिक नहीं है इसका अगर डेमो देखना है तो पानी को गर्म कीजिए और इसको डाल दीजिए और इससे जो वास होगा वह बाहर आना शुरू हो जाए क्योंकि कोई प्लास्टिक नहीं है एक मिनट इसको पानी है ना इसको डाल कर देखते हैं कि मुझे दिर्गवादी पूरा यह जोर कर लेगा तक शुरूवाद से समाझ सकते हैं मैंने अज़ नेपंदे से का डेमो दिया कैसा तो प्रवाद है ईस घर का यूज है झाल झाल